हेलो नमस्कार दोस्तों, दो अगस्त दो हज़ार अठारह की the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम the Hindu के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं वो डिस्कस करेंगे। तो एक बार नज़र मार लेते हैं कि कौन कौन से एडिटोरियल आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे जो आर्टिकल आया है ये आया है बेसिकली रेपो रेट के बारे में कि रेपो रेट अभी आगो सॉरी जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसके द्वारा बढ़ा दी गई है, तो उसका क्या क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, क्यों उन्होंने बढ़ाई है, तो वो हम यहाँ देखेंगे। यहाँ पे जो ये आर्टिकल है ये बेसिकली आया है एन आर सी के बारे में, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स है, इसको लेके बताया गया कि भाई आसाम के अंदर है वो काफ़ी क्राइसिस से आ गए हैं। चालीस लाख लोगों को एक्चुअली कहा गया कि मतलब वो सिटीजन्स नहीं है, तो एक तरह से वहाँ पे माहौल है वो काफ़ी अजीब सा हो गया है और पॉलिटिकल पार्टियां भी इसका फ़ायदा वगैरह उठाने की कोशिश है वो कर रही हैं। तो बेसिक इसमें कुछ नई गाइडलाइन या कुछ नई चीज़ नहीं बताई गई है। इसमें यही जो पीछे पुराने पॉइंट है वो बताया गया है कि वेरिफिकेशन है वो वापस होना चाहिए, कुछ ना कुछ मिस्टेक हो सकती है कहीं ना कहीं, जो लोग यहाँ पे परमानेंटली सेटल्ड हो गए हैं उसके बारे में हमने डिस्कस किया भी था ऑलरेडी। इसके साथ यहाँ पे बताया गया है कि देखा जाए तो आज के टाइम जो साउथ एशिया वाला रीजन है, इस वाले रीजन के अंदर जो सिटीजनशिप है इसको लेकर काफ़ी क्राइसिस चल रहे हैं काफ़ी लंबे टाइम से। तो कुछ ना कुछ गवर्नमेंट को स्टेप उठाना चाहिए ताकि फ्यूचर में आसाम की तरह किसी दूसरे स्टेट में भी ऐसी समस्या का सामना ना करना पड़े। बात करते हैं नीचे वाले आर्टिकल की। ये आर्टिकल है वाटर क्राइसिस के बारे में। इसमें बेसिकली ये बताया गया है कि भाई अभी यू एस की एक रिपोर्ट थी, उस रिपोर्ट में बताया गया कि इंडिया अगर यही हाल रहे कंटिन्यू पानी को अगर वेस्ट करते रहे तो दो हज़ार पच्चीस तक हमारे पास पानी ख़त्म हो जाएगा, पीने लायक पानी मतलब हमारे पास बहुत कम पानी रहेगा। तो बेटर ये है कि हम अभी से स्टेप उठाना शुरू करें। यहाँ पे जो ये आर्टिकल है यह है ऑक्सीटोसिन हार्मोन को लेके कि गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली ऑक्सीटोसिन हार्मोन है उसको बैन कर दिया था, मतलब उसकी सेलिंग वगैरह बहुत लिमिटेड जगह ही। तो उसको लेकर राइटर कह रहे हैं कि हेल्थ मिनिस्ट्री का जो डिसीजन था कि रिटेल सेल है प्राइवेट मैन्युफैक्चर की वो बैन की थी, वो सही नहीं है क्योंकि इससे काफ़ी कुछ लोगों को नुकसान हो रहा है और जो ज़रूरतमंद लोग हैं वो कहीं ना कहीं इससे काफ़ी ज़्यादा परेशानी से जूझ रहे हैं और इससे जो आप बोल सकते हो कि तस्करी वगैरह है वो और ज़्यादा बढ़ सकती है। फिर नेक्स्ट पेज पे जो आर्टिकल की बात करें, ये जो आर्टिकल है एक्चुअली हम सैटरडे को डिस्कस वो करेंगे, आज काफ़ी लेट वो हो गए हैं। यहाँ पे जो आर्टिकल है यह है एजुकेशन के बारे में। इस आर्टिकल में बेसिकली हायर एजुकेशन जो कमीशन ऑफ इंडिया है उसके बारे में डिस्कस किया गया है, राइट टू एजुकेशन एक्ट के बारे में डिस्कस किया गया है। इसी के साथ यहाँ पे बताया गया कि नो डिटेंशन पॉलिसी है उसको हटाया गया गवर्नमेंट के द्वारा, तो क्या पॉजिटिव नेगेटिव है। तो वैसे तो ये सारी रिपोर्ट्स वगैरह आ चुकी हैं, बस यहाँ पे एक बार ये ध्यान रखना कि यशपाल कमेटी भी न्यूज़ में थी जो कि हायर एजुकेशन से लेके थी, जो दो हज़ार नौ में बनाई गई थी। तो ये आप थोड़ा एक प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है, यशपाल कमेटी हायर एजुकेशन पे दो हज़ार नौ में बनाई गई थी। नीचे जो ये आर्टिकल है यह है पोलियो के बारे में कि पोलियो की वैक्सीन के बारे में बताया गया है। बात यहाँ पे की गई है कोंगो के बारे में कि कोंगो वाले एरिया के अंदर जो पोलियो वायरस है वो लगातार स्प्रेड होता जा रहा है। डब्ल्यू एच ओ ने वहाँ पे मतलब एक तरह से अलर्ट वगैरह वो भी किया है, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे देखो ओरल पोलियो वैक्सीन वगैरह है उनके बारे में बताया गया कि कैसे वैक्सीन काम करती है, क्या क्या वहाँ पे सैनिटेशन की वजह से इश्यू सामने आ रहे हैं, तो वो हम देखेंगे। ये जो आर्टिकल है एक्चुअली गंगा रिवर के बारे में बताया गया है कि भाई गंगा रिवर के लिए गवर्नमेंट ने खूब पैसा दिया है बट अभी तक कोई भी सुधार नहीं हो रहा, वही ढाक के तीन पात वाली हालत यहाँ पे चल रही है। काफ़ी सारा पैसा यूज़ है यहाँ पे किया गया बट फिर भी कोई सुधार है वो देखने को नहीं मिल रहा है। अब चलते हैं हमारी डिस्कशन की तरफ।
सबसे पहले हम देखते हैं मॉनेटरी पॉलिसी वाले आर्टिकल को। देखो कंटेक्स्ट, जैसा कि अपने प्रीलिम्स के वीडियो में डिस्कस भी किया था कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने जो रेपो रेट है उसको पच्चीस बेसिस पॉइंट से इंक्रीज वो कर दिया। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। रेपो रेट का मतलब ये होता है कि वो रेट जिस पे आर बी आई बैंकों से पैसा उधार लेती है। देखो बेसिकली रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट ये दो रेट इसलिए डिसाइड बन, बनाई गई हैं ताकि मार्केट से जो पैसे का बैलेंस है ना उसको बनाया जा सके। अगर मार्केट में पैसा ज़्यादा है तो जो आर बी आई है वो इन मॉनेटरी पॉलिसी में क्या कहते हैं, रेपो रेट की वजह से या रिवर्स रेपो रेट को मैनेज करके मार्केट में अगर ज़्यादा पैसा है तो उसको खींच लेती है, अगर कम पैसा है तो पैसा वहाँ पे प्रोवाइड करवाती है। तो मतलब हमारे देश के अंदर पैसों का जो इन्फ्लुएंस है उसको इधर उधर करना हो तो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट का बेसिकली यूज है वो किया जाता है। ये जो काम हो वो होता है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा। अब बात करें मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की, तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में टोटल होते हैं छः मेंबर। तीन मेंबर तो आ जाएंगे यहाँ पे आर बी आई की तरफ से, तीन मेंबर यहाँ पे आ जाएंगे गवर्नमेंट की तरफ से। ये ऐसे ऐसे प्रोसीजर इसमें होती है। फिर ये डिसाइड करते हैं आपस में छह लोग मिलके कि हाँ भाई रेपो रेट कैसे रखनी है, मार्केट में पैसे का फ्लुएंस कैसा है, कैसे हमें स्टेप वगैरह उठाने हैं। तो अभी पच्चीस बेसिस पॉइंट बढ़ा दिए गए हैं, तो अभी जो हमारी रेपो रेट है वो इंक्रीज हो गई है। तो उसको लेके यहाँ पे बताया गया है बेसिकली कि भैया जो रेपो रेट है वो सिक्स पॉइंट फाइव जीरो हो गई है अभी, जैसा कि हमने सुबह प्रीलिम्स के वीडियो में भी डिस्कस किया था। तो इसका देखो क्या क्या इफेक्ट पड़ने वाला है और क्यों आर बी आई जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसने ऐसा स्टेप है वो उठाया है। देखो बात ऐसी है कि अभी जो रेपो रेट इंक्रीज किया है इसका मतलब सीधा क्या हो गया कि अब आर बी आई है वो बैंकों से पैसा जो लेगी लोन पे वो उसको महंगा मिलेगा, मतलब ब्याज ज़्यादा देना पड़ेगा आर बी आई को। तो इसका मतलब क्या हुआ, मार्केट के अंदर थोड़ा पैसा वो बढ़ेगा। अब देखो मार्केट के अंदर पैसा क्यों बढ़ाने की जरूरत है, ये ध्यान रखना कि जब भी जब भी रेपो रेट बढ़ती है इसका मतलब क्या हुआ कि मार्केट के अंदर पैसे की सप्लाई बढ़ने वाली है। मार्केट के अंदर जो ही पैसे की सप्लाई बढ़ेगी इसका मतलब ये हो गया कि बैंकों के पास पैसा आएगा। अब देखो बैंकों के पास पैसा आ रहा है तो वो ये तो है नहीं कि अपने घरों में बंद करके रखेंगे। ओबियसली बैंकों को तो काम ही होता है लोन देना, पैसा कमाना। तो वो क्या करेंगे, लोन देंगे तो लोन क्या करेंगे, सस्ता करेंगे ओबियसली। जब ज़्यादा पैसा होता है तो भाई सस्ता ही करना पड़ेगा उनको। तो अगर वो बैंक है वो लोन सस्ता करेंगे तो मतलब क्या होगा, जो भी इन्वेस्टर्स हैं, कोई जो भी आदमी बिजनेस वगैरह स्टेबल करना चाहता है वो लोन लेगा और मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करेगा, तो इससे लोगों को रोजगार मिलेगा और नए इंडस्ट्री वगैरह बनेंगी। तो इससे क्या होगा, जो एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट हो ही रहा है, इसके साथ हमारी इकोनॉमी की ग्रोथ रेट है वो भी बढ़ती है। तो ये बेसिकली पूरा साइकिल यहाँ पे होता है, ये बेनिफिट हमने देखी। अब देखो अभी देखें इंटरनेशनल लेवल पे तो हालात कुछ ठीक नहीं चल रहे हैं, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे देखें तो क्रूड ऑयल की प्राइस है वो भी लगातार बढ़ रही है। मतलब पैसा चाहिए बाहर, वही सब कंपनियों को पैसा चाहिए ताकि क्रूड ऑयल वो बाहर से वो खरीद सकें, तो इसलिए पैसे की उनको ज़रूरत है। तो इसलिए उन्होंने रेपो रेट को बढ़ा दिया ताकि आर बी आई है वो बैंकों से पैसा कम ले और मतलब बैंकों के ऊपर ज़्यादा पैसा रहेगा तो उस पैसे का यूज़ है वो कर सकें।
इसके साथ ही हम बात करें कि जियोपॉलिटिकल जो टेंशन है वो भी आजकल कुछ ऐसी चल रही है कि उन सबको ध्यान में रखते हुए भी कहीं ना कहीं इस रेपो रेट को बढ़ाया वो गया है। इसके साथ हम बात करें कि ग्लोबल जो फाइनेंशियल मार्केट है वहाँ पे भी काफ़ी अनस्टेबिलिटी है। देखा था कि यू एस ए की जो प्रोटेक्शन की जो पॉलिसी है वो भी कहीं ना कहीं हमें इफेक्ट है वो कर रही है। चाइना और यू एस ए के बीच में जो ट्रेड वार है उससे भी कहीं ना कहीं हमें दिक्कत आने वाली है कि बाहर है कि जो बाहर की कंट्रीज हैं उनके साथ हमारा ट्रेड है वो थोड़ा ठपसा होने लग गया है। अब भाई हमें खुद तो हमारी इकोनॉमी बढ़ानी होगी। इसके साथ आप एक दूसरा एंगल और देख सकते हो, वो एंगल ये है कि देखो इस टाइम पे भी क्या आपको पता है कि जो खरीफ की फसल है इसके लिए गवर्नमेंट ने क्या किया था, एम एस पी वगैरह डिसाइड की थी। पिछले कुछ टाइम पहले गवर्नमेंट ने किसानों का लोन वगैरह माफ़ किया था। तो मतलब क्या हुआ, गवर्नमेंट के पास जो पैसा था, भाई गवर्नमेंट के पास तो पैसा लिमिटेड होता है। अब गवर्नमेंट ने उस पैसे को खर्च कर दिया। अब गवर्नमेंट के पास ये तो नहीं कि पैसा कोई पेड़ से झाड़ना है, तो गवर्नमेंट के पास अगर पैसा कम है तो मार्केट में कहीं ना कहीं तो इन्वेस्ट करना होगा। तो इसलिए गवर्नमेंट रेपो रेट वो कम करवाएगी, कम की गई है मेनली, ताकि मार्केट के अंदर जो प्राइवेट स्टॉक होल्डर है या प्राइवेट जो कंपनी है वो लोन लेके पैसा इन्वेस्ट करें। देखो गवर्नमेंट एक लिमिट के बाद आपको बता दूँ कि पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकती, क्योंकि गवर्नमेंट की कुछ लिमिट होती है। गवर्नमेंट ने भी एम एस पी डिसाइड कर दी, गन्ने के किसानों को पैसा दे दिया, इसके साथ ही देखा जाए तो और भी किसानों को लोन माफ़ कर दिया। तो मतलब गवर्नमेंट ने बहुत सा पैसा सब्सिडी में गंवा दिया जिसका कोई भी रिटर्न नहीं आने वाला है। तो ये तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट पे कर्जा ही है, मतलब कहीं ना कहीं बोझ ही तो है ना गवर्नमेंट के ऊपर। आप देखोगे तो सब्सिडी दे दी, सब्सिडी से तो है नहीं कि गवर्नमेंट को कुछ मिलेगा, कुछ रिटर्न नहीं होने वाला है। किसानों का लोन माफ़ कर दिया, कुछ नहीं होने वाला, उल्टा अगले साल फिर लोन माफ़ करना पड़ेगा, तो एक सरदर्दी हुआ। तो मतलब गवर्नमेंट के पास तो पैसा अब है नहीं, तो इसलिए गवर्नमेंट ने ये चाहा कि यार क्यों नहीं जो बाकी प्राइवेट स्टेक होल्डर हैं वो पैसा इन्वेस्ट करें, और इसी आधार पर मॉनेटरी पॉलिसी ने काफ़ी अच्छी समझदारी निभाई और उन्होंने रेपो रेट वो बढ़ा दी ताकि मार्केट के अंदर पैसा बढ़ जाए। तो यही यहाँ पे राइटर बता रहे हैं कि देखो ग्लोबल सप्लाई चेन है ना वो बहुत लगातार मतलब चेंज होती जा रही है, काफ़ी वॉलेटिलिटी है प्राइस में, तो इसलिए काफ़ी असंदिग्धताएं हैं। तो ऐसे माहौल में जो अभी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का डिसीजन है वो काफ़ी अच्छा है। ये यहाँ पे इस आर्टिकल में बातें वो बताई गई हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं वो हम यहाँ पे पहले देखेंगे एजुकेशन के बारे में जो आर्टिकल था उसे हम देखने वाले हैं। जो सेकंड पेज पे आर्टिकल था ना, इसकी बात हम यहाँ पे कर रहे हैं। देखो इसमें दो पॉइंट में से मैंने आपको अहम बताए थे। एक तो बात की गई है नो डिटेंशन पॉलिसी की, कि भैया की नो डिटेंशन पॉलिसी है उसके बारे में पॉइंट है। एक आए हैं higher education commission of India. तो देखो ऑलरेडी हमने higher education commission of India पे अच्छे से पी एच डी कर रखी है, नो डिटेंशन पॉलिसी को बहुत बार पढ़ रखा है, काफ़ी सारे आर्टिकल हमने इस पर कवर है वो कर लिए हैं। तो वो बेसिक तो हम यहाँ पे देखने वाले नहीं है। अगर आपको फिर भी कोई इशूज़ हो बेसिक के रिगार्डिंग तो आप कमेंट बॉक्स में बता देना, हम एक अलग से वीडियो में डिस्कस है वो कर लेंगे। तो नो डिटेंशन पॉलिसी का मतलब सीधा सीधा यही है कि बच्चों को फेल नहीं करना भाई आठवीं क्लास तक। तो अभी क्या हुआ, जो सेंट्रल गवर्नमेंट आप बोल सकते हो कि एच आर डी मिनिस्टर ने कहा कि भाई ये जिम्मेदारी सभी स्टेट की है, कुछ स्टेट चाहें तो वो जो नो डिटेंशन पॉलिसी को कंटिन्यू रख सकते हैं, कुछ स्टेट चाहें तो इसको डिसकंटिन्यू कर सकते हैं।
मतलब सीधी सी बात यह है, अब स्टेट के ऊपर ही जिम्मेदारी है, स्टेट की जिम्मेदारी है कि वो चाहे तो बच्चों को फेल करके मतलब आगे क्लास में रख सकता है या फिर जैसे भी उसकी इच्छा हो। सीधी बात है, सारी पावर स्टेट के हाथ में यहाँ पे दे दी गई है। तो राइटर ये कह रहे हैं कि देखो इससे काफ़ी कुछ दिक्कतें आने वाली हैं। एक दिक्कत तो राइटर ये बता रहे हैं कि कुछ स्टेट के अंदर तो क्या होगा, बच्चों को क्या है, नो डिटेंशन पॉलिसी के तहत बच्चों को फेल नहीं किया जाएगा, उन बच्चों को मतलब ज़बरदस्ती पढ़ाया जाएगा, चाहे वो फेल हो रहे हैं, चाहे वो सेकंड क्लास उन्होंने पास नहीं की बट फिर भी उनको थर्ड में बैठाना होगा, फोर्थ में बैठाना होगा, मतलब उनको ज़बरदस्ती धक्के धक्के आके काम हो करवाना होगा। तो वो कहीं ना कहीं सक्सेस कहाँ से हो पाएंगे। इससे बेटर तो ये है कि अगर वो फेल हुए तो उन रीजन को आइडेंटिफाई करके दोबारा से उसी क्लास में बैठाना चाहिए। तो एक तो नेगेटिव पॉइंट यहाँ पे आ जाता है ये कि भाई नो डिटेंशन पॉलिसी खत्म करने जो अगर कंटिन्यू रहती है तो उसका नुकसान क्या है। अब बात करते हैं कि अगर नो डिटेंशन पॉलिसी खत्म कर देते हैं, मतलब बच्चों को फेल करने वाला जो सीन है उसको फेल होने के बाद बच्चे नेक्स्ट क्लास में एडमिशन ना लें, इसको लेके अगर इसको कंटिन्यू करें तो क्या होगा। आप एक चीज़ ये सोच के देखिए कि एक परिवार में चार पांच बच्चे हैं, काफ़ी गरीब परिवार है, अगर वो बच्चों को स्कूल में भेज रहा है वो परिवार, अब वो बच्चे स्कूल में गए और फेल हो गए, देखो हो सकता है कि पढ़ नहीं पाए, वो बहुत से रीज़न हो सकते हैं, बट ये मानो कि अगर कोई बच्चा फेल हो गया तो घर वाले क्या सोचेंगे, यार ये तो पढ़ने में होशियार तो है नहीं, क्यों स्कूल में भेज रहे हैं, इससे अच्छा है कुछ काम करवा लेते हैं ताकि कुछ ना कुछ दो चार रुपये कमाएगा और अपना धंधा वंधा सेट कर लेगा। तो इससे हुआ क्या, हमारे देश में जो ड्रॉप आउट रेशियो वो बढ़ हो जाएगा। तो मतलब राइटर ये कहना चाह रहे हैं कि अगर बच्चों को नो डिटेंशन पॉलिसी को अगर हटाया जा रहा है तो उसका मतलब क्या है कि स्कूल का ड्रॉप आउट रेशियो वो बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि जो बच्चे फेल हो जाएंगे उनको परिवार वाले पहले से बिजनेस वगैरह इधर उधर मतलब काम वाम में लगा देंगे, तो उनके पास स्किल भी नहीं रहेगी और वो ढंग से काम नहीं कर पाएंगे। तो इससे कहीं ना कहीं हमारे देश में जो राइट टू एजुकेशन वाला जो कॉन्सेप्ट है या फंडामेंटल राइट है वो अधूरा रह जाता है और ये चीज़ सही नहीं है। अब बच्चों को हमें फेल नहीं करना चाहिए, बच्चों को हमें कंटिन्यू पढ़ाना चाहिए। तो देखो पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही चीज़ें वो मैंने आपको यहाँ पे बता दी। इसके बाद में बात की जा रही है higher education commission of India की। Higher education commission of India है, ये क्यों बनाया गया? देखो ये बनाया गया था बेसिकली you जी सी की जगह से बनाया है, वो जा रहा है, अभी तो बिल है खैर बना नहीं है, बस बनाने की बात वो भी चल रही है। तो राइटर यहाँ पे बता रहे हैं कि देखो जो you ji C university grant commission था उसका क्या काम था, पहले वो दो काम करती थी। एक काम तो यह करती थी कि जो भी कॉलेज और यूनिवर्सिटी है ना उनको एक्रीडेशन मतलब मान्यता वगैरह देने का काम, सिलेबस वगैरह सेट करने का काम उसका था। दूसरा काम ये था कि जो भी यूनिवर्सिटी वगैरह है उनको ग्रांट देना है, पैसा वगैरह देना है, तो वो भी यू जी सी देती थी। मतलब पहले सारी पावर थी वो यू जी सी के पास थी, बट आज के टाइम पे भी गवर्नमेंट वो higher education commission of India बना रही है, उसमें कुछ खामियां बता रहे हैं। उसमें क्या खामियां है, उसमें राइटर ये बता रहे हैं कि देखो ये प्रावधान किया गया है कि जो पैसे देने का काम था ना, ग्रांट देने का काम, वो तो करेगी एच आर डी मिनिस्ट्री, और जो बाकी रूल रेगुलेशन जो एक्रीडेशन वाला काम है वो करेगी higher education commission of India. तो राइटर ये कह रहे हैं कि पैसे देने वाला काम कौन कर रहा कर रहा है भाई यहाँ पे, वो कर रहा है एच आर डी मिनिस्ट्री। तो मतलब सीधा सीधा पॉलिटिकल हस्तक्षेप है, मतलब जिस जो जिस पार्टी की सरकार होगी वो अपने जो रिलेटिव या अपने करीबी इंस्टीट्यूट होंगे उनको तो एक्रीडेशन, उनको तो सपोर्ट करेगी, बाकी वो पैसा देगी। तो इससे क्या हुआ, पॉलिटिकल हस्तक्षेप डायरेक्टली यहाँ पे घुस गया, तो इसलिए ये चीज़ सही है वो नहीं है।
तो इस चीज़ का राइटर यहाँ पे विरोध है वो कर रहे हैं। तो यहाँ पे इस आर्टिकल में बस यही पॉइंट नहीं थे, बाकी सारी कहानी है वो पीछे की हमने बहुत बार डिस्कस कर ली है, वो सारे घिसे पिटे पॉइंट यहाँ पे थे। नेक्स्ट जो आर्टिकल हम देख रहे हैं वो आया है ऑक्सीटोसिन हार्मोन के बारे में। देखो ऑक्सीटोसिन हार्मोन है ना, वो एक्चुअली वुमेन के लिए लाइफ सेवर का काम भी करता है और इसको मेनली लाइफ सेवर के नाम से भी जाना जाता है वुमेन के लिए, क्योंकि वुमेन के रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए बहुत अहम होता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन। जब चाइल्ड बर्थ होती है उसके दौरान भी इसकी काफ़ी अहम वैल्यू होती है, जब ब्रेस्ट फीडिंग होती है उस दौरान भी इसका यूज़ बेसिकली किया जाता है। अब बात ऐसी है कि अभी गवर्नमेंट ने, आप बोल सकते हो कि जो हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री है उसने इसका प्रोडक्शन है वो बैन कर, बंद कर दिया था। मतलब केवल एक लिमिटेड जो गवर्नमेंट की पी एस यू है केरला में, वहाँ पे प्रोडक्शन की बात की थी, बाकी सब जगह बैन करने की बात थी। क्यों? क्योंकि इसका मिसयूज़ बहुत हो रहा था। तो राइटर ये कह रहे हैं कि देखो भैया मिसयूज़ तो हर चीज़ का बहुत हो रहा है, S C S T act का भी बहुत मिसयूज़ हो रहा है। देखा जाए तो जो टेररिज्म का जो एक्ट है, उस एक्ट पोटा एक्ट है, उसका भी बहुत मतलब मिसयूज़ तो हर चीज़ का हो रहा है। तो इसका मतलब ये थोड़ा कि आप उस चीज़ को बैन कर दो, हमें मिसयूज़ को रेगुलेट करना चाहिए ना। मिसयूज़ का मतलब क्या हो रहा है कि उसका जो कहाँ इलीगल यूज हो रहा है, वो उसका मतलब ये हो ना कि गवर्नमेंट की कमी है, मतलब गवर्नमेंट के जो गवर्नेंस सिस्टम है वो ढंग से काम नहीं कर रहा है, हमारा जो प्रशासन है वो लापरवाह है, इसलिए तो मिसयूज हो रहा है। प्रशासन को इतने रूल रेगुलेशन इतने स्ट्रिक्ट रखने चाहिए ना कि उसका मिसयूज हो ही नहीं सके। अब अगर गवर्नमेंट इसको बैन कर रही है तो इसका मतलब क्या हुआ, लोग हैं इधर उधर से जिनको जरूरत है वो जो तो वो तो इधर उधर से तस्करी करके लाएंगे, तो इससे तो इलीगल जो तस्करी वो बढ़ेगी, तो ब्लैक बाजार ही वो बढ़ने वाले कहीं ना कहीं। तो बेटर यही है कि गवर्नमेंट को जांच वगैरह इन पर फोकस करना चाहिए, टाइम टू टाइम इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए कि भाई इसका मिसयूज ना हो। तो बात करें हम ऑक्सीटोसिन हार्मोन की, इसका बेसिकली यूज़ है वो कहाँ होता है मिसयूज़, वो देखते हैं। इसका यूज़ है वो जानवरों में या डेयरी फॉर्म में यूज़ है वो किया जाता है। डेयरी फॉर्म में जो जानवर होते हैं उनको एक्चुअली ज़्यादा से ज़्यादा दूध है वो प्रोडक्शन बढ़ाई जा सके, इसके लिए बेसिकली उनको ये इंजेक्शन है वो दिए जाते हैं इसके ऑक्सीटोसिन हार्मोन के। इसको बेसिकली लव हार्मोन के नाम से भी जाना है वो जाता है। अब वुमेन के अंदर इसका क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है वो हम देख लेते हैं, मतलब हमारी पर्सनल लाइफ या आप बोल सकते हो कि हमारी डेली लाइफ के अंदर क्या इसका अहम रोल होता है वो हम यहाँ पे देखते हैं। देखो जब भी प्रेगनेंसी के बाद बच्चा होता है तो उस दौरान क्या होता है, ब्लीडिंग होती है। तो ब्लीडिंग के बाद उस मतलब जो प्रेगनेंसी हुई है या आप बोल सकते हो लेबर रूम में जो बच्चा हुआ है, इसके बाद जो ब्लीडिंग हो रही है उसको रोकने के लिए ऑक्सीटोसिन हार्मोन का यूज़ है वो किया जाता है। और बात करें हमारे देश में तो ब्लीडिंग से हर साल जो और ब्लीडिंग होती है उस दौरान हमारे देश में लगभग हर साल चालीस हज़ार वुमेन है उनकी डेथ हो जाती है। मतलब हमारे देश में देखा जाए तो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है वो बहुत ज़्यादा है। तो हमें मैटरनल मोर्टेलिटी रेट को कम करना है, इसके लिए बेटर क्या होगा, हमें इसकी तरफ स्टेप उठाने चाहिए। गवर्नमेंट को उसको कम करने की बजाय, इसका प्रोडक्शन कम करने की बजाय जो सही डायरेक्शन है वहाँ पे उसको सपोर्ट करना चाहिए। अब भाई जो आप देख सकते हो कि चालीस हज़ार वुमेन हमारे देश में एक ऐसे ही डेथ हो रही है उनकी, क्यों? क्योंकि ब्लीडिंग हो रही है, उनके पास ऑक्सीटोसिन हार्मोन है वो अवेलेबल ही नहीं हो पाता है, तो इसलिए गवर्नमेंट को तो अवेलेबल करवाना चाहिए। तो एक तो यहाँ पे पॉइंट ये रखा जाता है राइटर का। दूसरा फिर पॉइंट यहाँ पे डाटा ये दिया गया है कि हमारे देश में देखा जाए तो हर दो में से एक औरत, मतलब पचास परसेंट जो वुमेन है उनमें ब्लड की प्रॉब्लम है, चाहे उनको आप एनीमिया बोल दो या फिर ब्लड की कमी बोल सकते हो या फिर इसके अलावा मतलब उनमें हीमोग्लोबिन है वो सही लेवल पे नहीं है। तो ये राइटर ये कह रहे हैं कि देखो भैया जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन है इसको बैन करने से सोल्यूशन नहीं होने वाला, जिस डायरेक्शन में या जिस दिशा में इसकी ज़रूरत है वहाँ तो इसका यूज़ करो, और जहाँ पे इसका मिसयूज हो रहा है ना वहाँ पे हमारे जो प्रशासन या हमारे जो भी पॉलिसी वगैरह हैं उनको हमें थोड़ा टाइट वो करना होगा ताकि इसका मिसयूज नहीं हो सके, अदरवाइज तस्करी बढ़ेगी और यूज़ करने वाले लोग तो इसका यूज़ है वो करेंगे। तो डेयरी फॉर्म भी आज आज भी इसका मिसयूज है वो कर रही है। तो बेटर यही है कि हमें रूल रेगुलेशन चेंज करना चाहिए और गवर्नमेंट को जो प्लान गवर्नमेंट लेके आई थी बैन करने का उस पर रिंग ठीक कर दोबारा सोचना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं वो बात है ग्राउंड वाटर की, कि ग्राउंड वाटर है वो लगातार हमारे देश में हम बहुत गंदे तरीके से उसको अब जो है वो कर रहे हैं, मतलब हम उसका बहुत ज़्यादा एक्सप्लोइट वो कर रहे हैं, पानी को वेस्ट कर रहे हैं, उसके बारे में यहाँ पे आई है। फिर स्टार्टिंग में थोड़ा डाटा दिया गया है। डाटा कुछ इस प्रकार है कि भाई चाइना और यू एस ए दोनों कंट्रीज मिलके जितना पानी यूज़ करती है ना वो पानी इंडिया अकेला उससे ज़्यादा यूज़ कर रहा है। मतलब चाइना और यू एस ए मान लो कि दो लीटर पानी यूज़ कर रहे हैं तो इंडिया अकेला दो लीटर से ज़्यादा पानी यूज़ है वो कर रहा है। सीधा सीधा मतलब क्या हुआ कि इंडिया पानी को ज़्यादा वेस्ट है वो कर रहा है। भाई चाइना की तो पॉपुलेशन हमसे ज़्यादा है फिर भी वो हमसे कम पानी यूज़ कर रहा है, और यू एस ए की तो चलो फिर मान लो यू एस ए में पानी कम यूज़ हो रहा है, मतलब हम कहीं ना कहीं लापरवाह है। देखो हमारे देश में क्या है कि पानी को बहुत ही मतलब सस्ता तो क्या फ्री वाला ऑप्शन समझ रखा है। जब पानी का बिल आता है वो भी बहुत सस्ता आता है लोगों को, तो लोग क्या सोचते हैं यार पानी का कोई बात नहीं वेस्ट करते हैं, और यही हमारे देश की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। मतलब हम पानी की वैल्यू को समझते नहीं है। हमें सीखना चाहिए इजराइल से, जहाँ पे पानी बिल्कुल भी नहीं है, मतलब ना के बराबर पानी है, सारा पानी उनको एक्चुअली ओशन से जो है वो करना पड़ता है, तो वहाँ से हमें कुछ ना कुछ नई लीड अप्रोच है वो लेनी होगी। राइटर बता रहे हैं कि अगर इंडिया के अंदर हम बैकग्राउंड में जाके देखें तो जो अस्सी परसेंट पानी है हमारे देश का, ग्राउंड वाटर की बात की जा रही है यहाँ पे, ग्राउंड वाटर का अस्सी परसेंट जो पानी है वो बेसिकली यूज किया जाता है एग्रीकल्चर में, खेती में। इसके साथ ही बीस परसेंट जो पानी है वो फिर हम इंडस्ट्री खाने पीने वगैरह में यूज़ है वो करते हैं। अब आपको पता है हम कितना फूड वेस्ट करते हैं साल, इसमें तो इंडिया ने वैसे ही महारत हासिल है वो कर रखी है, मतलब इनडायरेक्टली हम पानी को वेस्ट कर रहे हैं। अब भाई आपको जानते हो कि गेहूं बनाया जा रहा है, चावल बनाया जा रहा है, कुछ भी बनाया जा रहा है तो पानी का तो यूज हो रहा है। गेहूं का प्रोडक्शन हुआ है तो भी तो पानी का यूज हुआ है ना, मतलब हम इनडायरेक्टली पानी को ही वेस्ट कर रहे हैं। कुल मिला के बात यही है। तो अगर हम खाना वेस्ट करें तो इसका मतलब ये नहीं कि हमने केवल खाना ही वेस्ट किया है, हमने किसी को खाना वेस्ट किया है, इसके साथ साथ हम अहम बात यह है कि हमने पानी का भी वेस्ट किया है, तो वो हमारे लिए कहीं ना कहीं सही नहीं है। ऑल ओवर बात यह है कि हम नेचुरल जो रिसोर्सेज हैं उनका बहुत तरीके से मतलब बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लोइट है उनको कर रहे हैं, और इससे हमारी अब जो आगे की हेल्थ है, आगे की लाइफ है, उस पर इफेक्ट है वो आने वाला है। फिर आगे डब्ल्यू एच ओ ने बताया कि दो हज़ार पच्चीस तक हम देखें तो इंडिया में पानी के बहुत बड़े लेवल पे क्राइसिस हैं वो आने वाले हैं, तो बेटर ये है कि अभी से हमें कान खड़े कर लेना चाहिए और स्टेप उठा लेनी चाहिए। अब राइटर फिर आगे बता रहे हैं कि भाई वाटर क्राइसिस आ क्यों रहा है वो देखते हैं। देखो इसके पीछे बहुत से रीजंस हैं। एक तो यह कि आज हम जिधर भी देखो चारों तरफ घर में, मतलब घर की बात नहीं, सिटी में कहीं भी ले लो, कच्ची जगह है ही नहीं, मतलब ज़मीन दिखती नहीं है, सब जगह पक्की जगह कॉन्क्रीट वगैरह बिछाई हुई है, डामर वगैरह हो। इसका नुकसान ये होता है कि जो पानी है ना वो लैंड पर रुक ही नहीं पाता, मतलब ज़मीन के अंदर पानी जा नहीं पाता। जैसे मान लो कि ये रोड है, अब आपको पता है कि रोड पे तो पानी रुक नहीं पाएगा, तो रोड पे रुकेगा तो ये पानी नीचे नहीं जा पाएगा। और आप खुद जानते हो कि अगर पानी ज़मीन के अंदर नहीं जा पाएगा धीरे धीरे तो ग्राउंड वाटर रिचार्ज नहीं हो पाएगा ना। तो अगर हम जितनी ज़्यादा पक्की सड़कें बनाएंगे, पक्के घर बनाएंगे, तो उसका सीधा नुकसान यही हो रहा है कि जो नीचे आर्टिफिशियल जो हम लैंड तैयार कर रहे हैं ना, ये आर्टिफिशियल लैंड हो गया, आर्टिफिशियल आप उसको रोड बोल सकते हो, ये कहीं ना कहीं ग्राउंड वाटर रिचार्ज को रोकती है। तो ऑल ओवर मतलब पानी नीचे से तो हम बाहर निकाल रहे हैं, ग्राउंड वाटर को एब्जॉर्ब तो कर रहे हैं, बट उसको रिचार्ज नहीं कर रहे हैं, तो उल्टा हमें नुकसान होने वाला है भाई। ये तो आप खुद जानते हो कब तक निकालेंगे, जब तक पानी खत्म नहीं हो, एक दिन खत्म हो जाएगा तो फिर हम यूज कर ही नहीं पाएंगे। इसके बाद में दूसरी बात यहाँ पे की जा रही है कि फ्लड प्लेन है वो भी लगातार खत्म होते जा रहे हैं। अब फ्लड प्लेन की बात हम वो करते हैं, जैसे ये मान लो कि ये एक नदी है, नॉर्मल तो नदी आपको पता है कि थोड़ी सी जगह में बहती है, बट जो ही अगर बारिश का पानी मौसम होता है तो नदी का क्या होता है, पानी आसपास के एरिया में थोड़ा फैल जाता है, ऐसे ऐसे आसपास के एरिया में, तो उस वाले एरिया को बोलते हैं फ्लड प्लेन। अब देखो ये फ्लड प्लेन होते हैं ना, ये काफ़ी अहम होते हैं, बट आज के टाइम पे हो क्या रहा है, इन पे इलीगल कंस्ट्रक्शन हो रहा है, ये फ्लड प्लेन गायब होते जा रहे हैं, मतलब है ही नहीं। जो ही पानी ज़्यादा होता है नदी में बाढ़ आ जाती है, लोगों के घर डूब जाते हैं, यही हाल होता है। तो इससे ब्लड प्लेन का जो फ्लड प्लेन है इसका फ़ायदा देखते हैं पहले तो। फ्लड प्लेन का फ़ायदा एक तो ये होता है कि इस वाले एरिया में पानी बहुत ज़्यादा होता है, नदी में जितना पानी होता है ना उससे बीस गुना ज़्यादा पानी होता है इस वाले एरिया में, ये आपको ध्यान रखना है हमेशा, कि मतलब फ्लड प्लेन वाले एरिया में पानी ज़्यादा होता है जब रिवर है वो सही टाइम पे होती है, क्योंकि ये एरिया ज़्यादा कवरेज होता है। और इससे एक बेनिफिट ये होता है कि ग्राउंड वाटर भी रिचार्ज होता है। जितनी सरफेस पे पानी होगा तो ऑब्वियसली पानी धीरे धीरे इसके नीचे जाएगा, अगर पानी धीरे धीरे नीचे जाएगा तो ऑल ओवर तो बेनिफिट हमें ही होने वाला है ना, कि भाई पानी नीचे जा रहा है तो ग्राउंड वाटर रिचार्ज होगा, तो फ्यूचर में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये कहीं ना कहीं ये हम कमी है एक दूर कर रहे हैं। इसके साथ राइटर फिर ये बता रहे हैं कि अगर देखा जाए तो इलीगल कंस्ट्रक्शन है वो भी हमारे देश में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो हमें इलीगल कंस्ट्रक्शन को रोकना होगा, ये भी एक हमारे लिए बहुत बड़ी समस्या है। फिर लास्ट में राइटर एक सजेशन दे रहे हैं, जो नया पॉइंट आप यहाँ पे है, राइटर का ये कहना है कि देखा जाए तो जो भी हम मिनरल वाटर का यूज़ कर रहे हैं ना, वो भी कहीं ना कहीं ग्राउंड वाटर को एक्सप्लोर करने जैसी बात है। क्योंकि देखो मिनरल वाटर है, मान लो कि बिस्लेरी का पानी आप यूज़ कर रहे हो, बोतल वगैरह या कैन जो भी है, तो वो ये तो है नहीं कि सब जगह से आता है, वो तो जगह जगह उसकी फैक्ट्रियाँ वहीं से बन के आता है, मतलब उस वाले एरिया से हम जो पानी है उसको एब्जॉर्ब कर रहे हैं। तो एक टाइम के बाद क्या होगा, जहाँ से जो पानी आ रहा है वो वहाँ से पानी खत्म ही हो जाएगा। तो बेटर ये कि हमें पानी की डाइवर्सिटी रखनी चाहिए, मतलब हमें अलग अलग जगह से पानी वो यूज़ करना चाहिए। इसके साथ ही हमें फॉरेस्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। फिर राइटर ने थोड़ा डाटा दिया है कि देखो तीस स्क्वायर किलोमीटर का जो फॉरेस्ट होता है ना, उस मतलब तीस स्क्वायर किलोमीटर का जितना एरिया फॉरेस्ट में होते हैं उस वाले एरिया में, वो पाँच मिलियन लोगों को मिनरल पानी है, मिनरल मतलब पीने लायक पानी है वो प्रोवाइड करवाता है। मतलब आप ये कह सकते हो कि तीस स्क्वायर किलोमीटर एरिया में जितने फॉरेस्ट होते हैं वो पचास लाख लोगों को पीने का पानी है वो अवेलेबल करवाते हैं। ये एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे दिया गया है। तो फॉरेस्ट जितने ज़्यादा होंगे उस पर उतना ही पानी में मिनरल पानी मिल जाएगा। बारिश का पानी भी हमें जो है वो यूज़ है वो करना चाहिए। इसके साथ ही ग्राउंड वाटर रिचार्ज की प्रक्रिया पर भी हमें ज़्यादा से ज़्यादा फोकस है वो करना चाहिए। तो ये राइटर के द्वारा कुछ सजेशन या पॉइंट थे, तो उनको हमें यहाँ पे ध्यान में रखना चाहिए। इसके साथ डेली लाइफ में भी हमें देखो पानी का कंजप्शन है वो सही ढंग से करना चाहिए, ऐसा नहीं कि हम पानी को वेस्ट करें, तो वो भी हमें कुछ पर्सनल स्टेप है वो यहाँ पे उठाने होंगे। तो ये थी हमारी कंप्लीट डिस्कशन इसी के साथ आप एक चीज़ ये बताना कि जो the Hindu editorial discussion है ये हम या तो दोपहर को रख सकते हैं या फिर इवनिंग को, क्योंकि देखो काफ़ी कुछ आर्टिकल अगर हम द हिंदू के साथ अगर इंडियन एक्सप्रेस या और भी न्यूज़पेपर के डिस्कस करें तो हमें थोड़ा टाइम मिल जाएगा, क्योंकि सुबह सुबह फिर जल्दबाजी हो जाती है तो कई बार ऐसा लगता है कि कुछ एडिटोरियल रह जाते हैं। तो अगर हम ये डिस्कशन आफ्टरनून या इवनिंग में रखें तो हम ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस वो कर सकते हैं। एक वीडियो हम सुबह डिस्कस कर लेंगे जिसमें करंट अफेयर रहेगा पूरा, और एक वीडियो हम शाम को डिस्कस वो कर सकते हैं। तो प्लीज़ आपको ये कैसा लग रहा है सजेशन एक बार आप कमेंट बॉक्स में बताना ज़रूर। अगर सही रहा तो फिर हम ये रखेंगे आगे कि सुबह तो हम जो प्रीलिम्स का वीडियो वो रखेंगे, उसको थोड़ा और लंबा कर देंगे और उसके अंदर हम एक दो चीज़ें ऐड कर देंगे ताकि हमारे पास टाइम हो, आराम से रहे। और फिर दूसरा वीडियो है वो हम शाम को उसमें हम इंडियन एक्सप्रेस का एडिटोरियल भी डिस्कस कर लेंगे और बाकी जो और भी एडिटोरियल इंपॉर्टेंट होते हैं, जो O R F think tank है वहाँ के एडिटोरियल हो गए, या फिर आप बोल सकते हो कि और भी तरह के जो मतलब इंडियन एक्सप्रेस दैनिक जागरण के एडिटोरियल हैं वो, क्योंकि देखो अभी दैनिक जागरण में भी दो तीन एडिटोरियल इंपॉर्टेंट आए थे तो वो भी हमें डिस्कस करने हैं, तो इसीलिए मैं आपसे सजेशन है वो मांग रहा हूँ। तो फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for discussion.